हेलो बच्चों, मैं विकास फ्रॉम Target. तो चलिए आज हम लोग Ex-4.4 के Q.No. 3 को करने जा रहे हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं इस क्वेश्चन में हमें दिया है it is possible to design a rectangular mango grove whose length is twice its breadth. ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग ब्रेथ को लेट कर लेते हैं कि एक्स है हमारे पास, है ना। इस तरह का हमारे पास एक रेक्टेंगुलर मैंगो ग्रोव है मान लीजिए, जिसमें हमने ब्रेथ को क्या लेट कर लिया, एक्स। तो ऑब्वियसली हमारा लेंथ कितना हो जाएगा, टू एक्स। यहाँ तक क्लियर आपको? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Let the breadth of rectangle, rectangular mango grove equal to x meter। ठीक है, breadth of the rectangular mango grove को हमने x meter let कर लिया, तो लेंथ कितना हो जाएगा बताइए? Length of rectangular mango grove वो कितना हो जाएगा हमारे पास, तो वो हो जाएगा ना टू एक्स मीटर। ठीक है, यहाँ तक क्लियर आपको? ब्रेथ को हमने एक्स लेट किया तो लेंथ टू एक्स, टू एक्स होगा। क्यों? क्योंकि हमें दिया हुआ है कि लेंथ इज ट्वाइस। यहाँ तक आपको क्लियर। अब देखिए, as we know that, as we know that कि length into breadth equal to क्या होता है, एरिया। ये आपको पता है कि length into breadth equal to area. Length कितना हमारे पास, तो लेंथ हम लिख सकते हैं टू एक्स, ब्रेथ कितना हमारे पास एक्स, एरिया हमें कितना दिया है, एरिया 800 मीटर स्क्वायर, तो एरिया हो गया हमारे पास 800 मीटर स्क्वायर। इसको अगर आप मल्टीप्लाई कर लेंगे ये हमारा हो जाएगा ना two x square equal to eight hundred. यहाँ से आप कैंसिल कर लीजिए इसको, कितना हो गया 400। तो यहाँ से अब अगर आप एक्स स्क्वायर निकालते हैं, यानी एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, स्क्वायर हट जाएगा तो इधर स्क्वायर रूट हो जाएगा ना, तो स्क्वायर रूट ऑफ 400, 400 का स्क्वायर रूट कितना होता है बताइए। तो यहाँ आप लिख सकते हैं प्लस माइनस ट्वेंटी, है ना, ये हमने पढ़ा है, प्लस माइनस रूट हटाएंगे तो plus minus twenty, but minus twenty तो breadth of the rectangular grove हो नहीं सकता। दैट मीन्स हम लोग क्या लेंगे, है ना, since x not equal to minus twenty, therefore x equal to कितना हो जाएगा हमारे पास 20 मीटर। ठीक है, अगर x हमने 20 ले लिया तो अब आप लिख लीजिएगा ब्रेथ कितना हो जाएगा। देखिए मैं शॉर्टकट में यहाँ लिख दे रहा हूँ ब्रेथ ऑफ द, आप पूरा लिख लीजिएगा breadth of the rectangular mango grove. तो ब्रेथ कितना हो गया हमारे पास 20 मीटर। अगर ब्रेथ 20 हो गया तो लेंथ कितना होना चाहिए, तो हमने पढ़ा है ना लेंथ क्या है इसका, ट्वाइस है, ट्वाइस है मतलब two into twenty that is forty metre. I think यहाँ तक आपको क्लियर है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, is the following situation possible, if so determine the present age. तो क्वेश्चन हमें दिया है कि the sum of the ages of the two friend is 20 years, 4 years ago the product of their ages in years was 48। तो इसमें आपको सॉल्व किस तरह से करना है कि सबसे पहले आप लेट कर लीजिए कि let the present age of the first friend, है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेट कर लेते हैं, let the present age of first friend, फर्स्ट फ्रेंड के एज को अगर हमने एक्स लेट कर लिया तो सेकंड फ्रेंड का एज कितना होगा बताइए, एक्स ईयर्स। तो बताइए the present age of second friend कितना हो जाएगा, सेकंड फ्रेंड, क्योंकि देखिए दोनों का सम कितना दिया हुआ हमें ट्वेंटी ईयर्स, तो पहले को अगर हमने एक्स लेट किया तो दूसरा वन यानी कि सेकंड वन फ्रेंड का फ्रेंड का एज कितना हो जाएगा, ट्वेंटी माइनस एक्स होगा, ट्वेंटी माइनस एक्स ईयर्स। ये क्लियर है आपको। अब दिया है कि फोर ईयर्स एगो, तो देखिए four years ago age of first friend, first friend was कितना हो जाएगा बताइए, फोर इयर्स एगो है ना, तो फोर इयर्स एगो बोला तो फोर माइनस कर लेंगे हम इसमें, x minus four years, simple है, ठीक है। इसी तरह से four years ago the age of the second friend, second friend was कितना हो जाएगा वो बताइए, उसमें भी फोर माइनस कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी माइनस एक्स तो है हमारा, उसमें और फोर माइनस कर लीजिए आप, तो ये हो जाएगा ना आपका सिक्सटीन, कितना हो जाएगा सिक्सटीन माइनस एक्स ईयर्स। यहाँ तक क्लियर है आपको। अब क्या बोला गया है कि इन दोनों का प्रोडक्ट, देखिए प्रोडक्ट ऑफ their edges, तो यानी कि इसका प्रोडक्ट एंड इसका प्रोडक्ट, इन दोनों का प्रोडक्ट कितना हमारे पास फोर्टी एट। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन में क्या लिखेंगे बताइए कि product means x minus four multiply sixteen minus x equal to कितना हमारे पास फोर्टी एट। बस इसको आपको सॉल्व करना है और एक Quadratic Equation बना लीजिए। अगर Quadratic Equation बनाने के बाद डी अगर हमारा पॉजिटिव आता है तो yes this condition is possible, otherwise not. तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले हमने इसको मल्टीप्लाई कर लिया, कितना हो जाएगा sixteen x, then minus x square, again sixteen four जा सिक्सटी फोर, माइनस माइनस प्लस, ये हो जाएगा ना आपके पास four x equal to forty eight, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर माइनस एक्स स्क्वायर है हमारे पास, minus x square sixteen x plus four x कितना हो गया बताइए ट्वेंटी एक्स। यहाँ हमारे पास कितना था माइनस सिक्सटी फोर, ये अंदर आ जाएगा ना तो minus forty eight equal to zero. इसको आप सॉल्व करिए, minus x square plus twenty x, ये कितना हो जाएगा एट फोर ट्वेल्व का टू हाथ में वन इलेवन हो जाएगा ना। अब देखिए यहाँ आगे में माइनस है ना, तो हम लोग माइनस कॉमन ले लेते हैं, ठीक है। आपने पढ़ा है ना माइनस हम कॉमन ले सकते हैं, माइनस कॉमन लेंगे तो सबका साइन चेंज हो जाएगा ना। तो यहाँ माइनस कॉमन ले लिया, कितना हो जाएगा ये हमारा एक्स स्क्वायर, यहाँ हो जाएगा माइनस ट्वेंटी एक्स और ये हमारा हो जाएगा प्लस वन हंड्रेड ट्वेल्व। ये क्लियर आपको? क्या किया हमने, माइनस कॉमन ले लिया, माइनस कॉमन लेने से सबका साइन चेंज कर दीजिए आप, ठीक है। एक लाइन यहाँ शो नहीं किया मैंने बस। अब देखिए यहाँ पर हमें इसको मिड टर्म ब्रेक यानी फैक्टराइजेशन मेथड से आप बना लीजिए या फिर आप डी निकाल लीजिए। तो फैक्टराइजेशन मेथड से इसको करना सॉल्व पॉसिबल नहीं है, तो हम लोग पहले डी निकाल लेते हैं। तो d equal to b square minus four a c, ये आपने पढ़ा है, d equal to b square minus four a c.
अगर आप फैक्टराइजेशन मेथड से भी कर सकते हैं अगर किसी सम को, उसमें भी आप डी निकाल के भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, है ना। डी निकालने से आपको क्लियर हो जाएगा कि ये सम पॉसिबल है या नहीं है, ये यानी ये सिचुएशन जो है हमारे लिए पॉसिबल है या नहीं है। तो देखिए d equal to b square, b कितना हमारे पास, देखिए बी कितना था हमारे पास माइनस ट्वेंटी ना, तो बी हो गया माइनस ट्वेंटी। ये आपको पता ना एक्स का कोफिशिएंट क्या कहलाता है बी, एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट ए और जो रिमेनिंग है वो सी। तो देखिए b square minus four, a कितना हमारे पास, देखिए यहाँ क्या है ए, एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट क्या है वन है ना, तो ए हमारा वन हो गया, सी कितना है वन हंड्रेड ट्वेल्व। इसको आप सॉल्व कर लीजिए, ट्वेंटी का स्क्वायर कितना हो गया फोर हंड्रेड, यहाँ कितना हो जाएगा फोर्टी एट, फोर वन जा फोर। तो देखिए यहाँ कितना आ गया माइनस फोर्टी एट। अगर डी माइनस में आ गया है ना, आपने पढ़ा है, अगर डी माइनस में आ जाए तो नो रियल रूट्स, यानी कि सिंस हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पर कि सिंस हमारा डी जो है वो लेस देन जीरो हो गया, लेस देन जीरो हो गया मतलब no real roots, no real roots. तो हमें पूछा गया था कि is the following situation possible, तो क्या लिखेंगे हम लोग कि नो, है ना, this situation is not possible, this situation is not possible. तो आई होप ये आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा। सबसे पहले आपको इक्वेशन बना लेना है, इक्वेशन बना के आप डी निकाल लीजिए, अगर पॉजिटिव आया तो यस, नहीं आया तो नो, बस इतना ही है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, is it possible to design a rectangular park of perimeter दिया हुआ आपको 80 मीटर, एरिया भी गिवन है। आपसे पूछा गया है कि क्या ये पॉसिबल है, अगर पॉसिबल है तो अगर ये सिचुएशन पॉसिबल है तो इसका लेंथ और ब्रेथ आपको फाइंड आउट करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए लेट कर लिया हमने, let the length of rectangular park, rectangular park इसको मान लेते हैं कि एल है, ठीक है। Length of the rectangular park को क्या मान लिया हमने, एल मीटर मान लीजिए, और ब्रेथ को, breadth of the rectangular park उसको मान लीजिए आपका बी मीटर है, ठीक है। लेंथ अगर एल है तो ब्रेथ बी मान लेते हैं। सबसे पहले हमें क्या गिवन है, देखिए हमें गिवन है पेरीमीटर 80 मीटर है, तो since perimeter of rectangular park कितना है, 80 मीटर है। अगर पेरीमीटर 80 मीटर है दैट मीन्स आप फॉर्मूला पहले पुट कर लीजिए, two into L plus B equal to eighty metre, ये आपने पढ़ा है। यहाँ से टू से आप कैंसिल भी कर सकते हैं फोर्टी बार में ना, तो एल प्लस बी हमारा कितना आ गया, L plus B equal to forty, है ना। यहाँ तक क्लियर आपको, L plus B equal to forty, इसको मैंने इक्वेशन वन मान लिया। अब देखिए यहाँ पर हमें क्या गिवन है, एरिया भी गिवन है, कितना फोर हंड्रेड। तो यहाँ हम लिख सकते हैं कि since area of the rectangular park, है ना, रेक्टेंगुलर पार्क वो कितना हमें बताइए, हमें गिवन है ना 400 मीटर स्क्वायर। अगर रेक्टेंगुलर पार्क का एरिया हमें 400 है, दैट मीन्स आपको पता है length into breadth equal to 400 है। अब देखिए लेंथ और ब्रेथ यहाँ पर टू वेरिएबल हो जा रहा है, तो हम लोग कोशिश करते हैं ये वन वेरिएबल में हो जाए। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे ना, इसको देखिए यहाँ पर आप एल निकाल लीजिए इन टर्म्स ऑफ बी या बी निकाल लीजिए इन टर्म्स ऑफ एल। तो देखिए हमने यहाँ कर लिया 40 माइनस बी और इसको इक्वेशन नंबर वन लेट कर लीजिए, ठीक है। यहाँ तक क्लियर आपको। एल निकाल लिया हमने बी के टर्म में, या बी भी निकाल सकते थे एल के टर्म में। तो L equal to forty minus B, अब यहाँ पुट कर लीजिए, एल के जगह हम लोग क्या पुट कर लेंगे, 40 माइनस बी इंटू ये आपका हो गया ना B square equal to four hundred, ठीक है, क्लियर है यहाँ तक। आप इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, यहाँ बी स्क्वायर नहीं होगा, सॉरी बी, आप इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, देखिए कितना हो जाएगा, forty B minus B square and minus four hundred equal to zero. ये क्लियर आपको। अब यहाँ क्या करिए ना, इसको Quadratic Equation के स्टैंडर्ड फॉर्म में लाइए। देखिए माइनस बी स्क्वायर प्लस कितना हो गया forty B minus four hundred equal to zero. यहाँ भी आप क्या कर लिए, पहले माइनस कॉमन ले लीजिए, माइनस कॉमन लेंगे तो ये प्लस हो जाएगा ना, तो बी स्क्वायर ये हो जाएगा आपका minus forty B and plus four hundred equal to zero. अब आप इसको मिड टर्म ब्रेक करके यानी कि फैक्टराइजेशन मेथड से भी बना सकते हैं और डी निकाल के भी बना सकते हैं, ठीक है। देखिए फैक्टराइजेशन मेथड से ही काफ़ी इजीली बन जा रहा है ना, twenty twenty, twenty twenty forty भी हो जाएगा, ट्वेंटी ट्वेंटी इंटू करेंगे तो कितना हो जाएगा बोलिए 400। तो इसको आप कर सकते हैं। तो चलिए देखिए इसमें क्या कर सकते हैं हम लोग, यहाँ हमने कर लिया बी स्क्वायर माइनस बताइए twenty B minus twenty B, ठीक है, और plus four hundred plus four hundred equal to zero. यहाँ से अगर आपने बी कॉमन ले लिया तो क्या बचा बी माइनस ट्वेंटी, यहाँ से भी अगर आपने ट्वेंटी कॉमन ले लिया क्या बचा B minus twenty equal to zero. B minus twenty को फिर से आपने कॉमन ले लिया तो again B minus twenty equal to zero बचेगा ना। अब आप देख पा रहे हैं कि हमारे पास क्या हो जाएगा, यहाँ से अगर मैं यहाँ बना लूँ इसको तो बी इक्वल टू भी यहाँ ट्वेंटी, यहाँ भी बी इक्वल टू ट्वेंटी, यानी कि therefore required value of B equal to कितना आया हमारे पास ट्वेंटी। बोल सकते हैं कि required value of B is twenty. अगर बी ट्वेंटी है तो एल कितना हो जाएगा, देखिए फ्रॉम इक्वेशन वन से एल कितना हो जाएगा forty minus B that is forty minus twenty, तो यानी एल भी क्या निकलेगा, तो आप बोल सकते हैं ना फ्रॉम इक्वेशन वन से एल कितना निकल गया, वो भी हो गया ट्वेंटी मीटर, ये भी हो गया ट्वेंटी मीटर। अब आपसे पूछा गया है क्या ये कंडीशन पॉसिबल है, तो यस बोल सकते हैं कि यस कंडीशन तो पॉसिबल है, yes this condition is possible, this condition is possible, ठीक है। तो आई होप ये सब भी आपको इजीली समझ में आ गया होगा।